नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से टेक्निकल वटजी यूटूब चैमें बड़ी खुसकबरी आप सभी के लिए नियूंतम मजदूरी 740 रुपे बड़ी खुसकबरी आप सभी के लिए 2 अक्टूबर से होगा लागू दोस्तों अक्टूबर में मैं हाँ पर लागू कर दिया जाएगा आप सभी के लिए तो आप सभी को जो नियूंतम मजदूरी दर में हुआ इजाफा आप सभी के लिए हर महिने मिलिंगे 26,910 रुपे आप सभी को दिया जाएगा और आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं भारत सरकार ने देश में सभी मजदूरों के लिए गुरुवार को एक अहम बैठक का फैसला बैठक में यहाँ फैसला लिया कि इस योजना में नियूंतम मजदूरी दर को बढ़ा कर 1035 रुबे परती दिन का एलान किया गया है भारत सरकार ने मजदूरों के लिए हम का मुख्यकार मजदूरों के जीवन या पन को सही रखना है सही करना है इससे अपनी देनी जरुदों को आसान तरीके से पूरा कर सकेंगे यह बदलाओ इसके बाद यह सपाई साब सपाई समान उतारने और चाड़ने जैसे जो है अकुसल काम करने वाले मजदूरों के लिए नियुनतम मजदूरी 174 फेटी दिन होने वाली है यानि इससाब से अगर एक महने की अगर बात की जाए तो आप सभी को दोस्तों यहां पर लिए बड़ी खुस suction करने और यहांपर एक बेहत बड़ी खुशकभी चौकिदारों के लिए है उनका जो है नुनतम 900 रुपए प्रतिदिन के हिसाब से किया जाएगा आपर लिखा हुआ जो अर्द कुसल स्रमिक है उनके लिए नियुनतम जो है मस्दुरी 800 रुपए प्रतिदिन की रहेगी और कुसल लैटिक और बिना हत्यार वाले चौकिदारों का जो है 900 रुपए प्रतिदिन के हिसाब से रहेगा और जो चौकिदार है या घाट काम करने वाले लोगों के लिए हैं 1035 रुप नियुनतम वितन जैप प्रतिदिन के हिसाब ने वाला है आप सभी इस अर्टीकल को पढ़ सकते हैं और यहां पर आप सभी जो है इसका इसके लिए सकते हैं तो इसजो हम लगातर लाते रहते हैं और जो यह अप डेट आने वाले iç 성 quar stuk प्रतिद्दिन से लाग हो जाएगा आप को अपने राज्यो में उपने आप लोग पता कर सकते हैं कि आपकी ग्रामपज में किस अनुसार दोस्तों यहाँ पर आपकी मज़दूरी दी जा रही है तो थैंक्यों फैंस वाइबाएं टेक है अगर कोई ने असासन देश आता है हमारे पास तो मैं आप सभी तो जिरू से सेर करूंगा दोस्तों अभी इ